नमस्कार, आपका स्वागत है हमारी खास पेशकश डॉक्टर कसाना's ब्यूटी शो में। आपके साथ मैं हूं अंकिता और मेरे साथ हैं जाने माने कॉस्मेटोलॉजिस्ट डॉक्टर ललित kasana. डॉक्टर साहब, बहुत बहुत स्वागत है आपका।
बहुत बहुत धन्यवाद।
तो बेदाग त्वचा किसे नहीं चाहिए होती, लेकिन जब त्वचा पर दाग धब्बे कालापन आ जाता, अगर आप भी ऐसे ही प्रॉब्लम को फेस कर रहे हैं तो अब आपकी सारी परेशानियां दूर होने वाली हैं, क्योंकि हमारे साथ मौजूद हैं डॉक्टर ललित kasana और आपको बताएंगे ऐसे स्किन प्रॉब्लम्स को दूर करने के तरीकों के बारे में। लेकिन सबसे पहले जानते हैं डॉक्टर kasana के बारे में।
डॉक्टर ललित kasana होम्योपैथी और कॉस्मेटोलॉजी को एक नई ऊंचाई तक ले जाने वाले वो नाम जिन्होंने बेहद कम उम्र में न सिर्फ राष्ट्रीय बल्कि अंतर्राष्ट्रीय उपलब्धि भी हासिल की है। डॉक्टर ललित kasana ने होम्योपैथी की डिग्री साल 2012 में होम्योपैथी मेडिकल कॉलेज अबोहर से हासिल की। बीएचएमएस की डिग्री हासिल करने के बाद भी डॉक्टर kasana ने अपनी पढ़ाई को आगे जारी रखा और 2015 में ग्रेटर नोएडा के बैक्शन मेडिकल कॉलेज से एमडी की डिग्री हासिल की। बाद में इन्होंने क्लिनिकल रिसर्च में पोस्ट ग्रेजुएशन डिप्लोमा और मुंबई के इंडियन इंस्टीट्यूट ऑफ कॉस्मेटोलॉजी से clinical cosmetology and aesthetic medicine में भी पोस्ट ग्रेजुएशन डिप्लोमा हासिल किया। इसके अलावा institute of laser and aesthetic medicine से मेडिकल ट्रिचोलॉजी में भी डिप्लोमा हासिल किया। अपनी पढ़ाई पूरी करने के बाद डॉक्टर ललित kasana ने साल 2012 में अपना पहला क्लिनिक खोला। फिलहाल इनके दो क्लिनिक ग्रेटर नोएडा और गाजियाबाद में मौजूद हैं। डॉक्टर kasana भारत में होम्योपैथी को एस्थेटिक्स से जोड़कर मरीजों का इलाज करने वालों में अपनी तरह के पहले डॉक्टर हैं। अपने इन अनूठे प्रयोगों को लेकर चर्चा में रहने और मरीजों की ओर से मिली प्रशंसा के चलते इन्हें राष्ट्रीय और अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर कई पुरस्कार भी मिले हैं,
For the excellence in the best cosmetology in India, and this goes to Lalit Kasana.
जिनमें से एक है भारत गौरव अवार्ड। इन्हें दो-दो बार बेस्ट कॉस्मेटोलॉजिस्ट एंड एस्थेटिक्स का अवार्ड मिला। महज एक मिनट में 38 मोल्स निकालने का वर्ल्ड रिकॉर्ड भी डॉक्टर kasana के नाम ही दर्ज है। इन तमाम उपलब्धियों के अलावा डॉक्टर ललित kasana भारत और अमेरिका में नेशनल कॉस्मेटोलॉजिस्ट एसोसिएशन के सदस्य भी हैं। डॉक्टर kasana ने अपनी तरह के कई और अनूठे प्रयोग भी किए हैं। उनमें से ही एक शुरुआत है डॉक्टर्स मेडी सलून की, जहां कई तरह के स्पेशलाइज्ड कॉस्मेटिक ट्रीटमेंट किए जाते हैं।
तो आइए जानते हैं डॉक्टर kasana से कि स्किन केयर क्यों इतना ज़्यादा महत्वपूर्ण होता है और अगर हम सही तरीके से स्किन का ध्यान नहीं रखते हैं तो क्या-क्या परेशानियां भी यहाँ पर हो सकती हैं। डॉक्टर साहब, स्किन केयर क्यों इतना ज़्यादा इंपॉर्टेंट है?
देखिए, अगर हम बात कर रहे हैं स्किन के बारे में, इसका मतलब है कि हम बात कर रहे हैं सर से लेके पैर तक, क्योंकि स्किन जो है वो हमारी पूरी बॉडी को कवर करती है।
हम्म, हम्म।
स्किन एक ऐसा ऑर्गन है जो हमें प्रोटेक्शन देता है। जितने भी इंटरनल ऑर्गन्स हैं, जितने भी आपके टिश्यूज़ हैं, मसल्स हैं, बोन्स हैं, मतलब पूरी बॉडी को एक प्रोटेक्शन स्किन दे रहा है। अगर हम उसमें कहीं भी हमारी प्रोटेक्शन में खामियां हैं, हम उसको प्रॉपर केयर नहीं कर पा रहे हैं, तो इसका मतलब है कहीं ना कहीं हम न्योता दे रहे हैं डायरेक्ट इन्फेक्शंस को, डायरेक्ट बीमारियों को जो हमारी इंटरनल बॉडी को डायरेक्ट आपका इफेक्ट कर सकते हैं। तो स्किन केयर हमारे लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है। और ये भी है कि चाहे वो फेस है, हैंड्स हैं, लेग्स है, पूरी बॉडी पे स्किन केयर वो सारा का सारा सभी चीज़ का एक जो है संपूर्ण हम कह सकते हैं कि पूरी तरह से केयर जो है उसमें इन्वॉल्व हो जाती है। तो ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। अगर आप स्किन की केयर नहीं करेंगे तो अलग-अलग तरह की बीमारियां, जैसे कि आपका फंगल इन्फेक्शंस हैं, इचिंग वगैरह और बहुत सारी सारी प्रॉब्लम्स जो हैं वो आपकी स्टार्ट होने लगती हैं। लेकिन अब वहीं हम साथ में जो पूरा का पूरा इन चीज़ों को करेंगे, अगर अच्छे से केयर करेंगे, स्किन की बहुत अच्छे से हम केयर कर रहे हैं, तो ये सारी की सारी बीमारियां दूर हो सकती हैं। तो अब हमें जानने अब बहुत ज़्यादा ज़रूरी है कि किस तरह से हम स्किन की प्रोटेक्शन करें, क्योंकि हम बात कर रहे हैं सर से लेके पैर तक पूरी स्किन की, तो उसको हाइड्रेट रखना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। क्योंकि नॉर्मली जो सबसे पहले प्रॉब्लम्स स्टार्ट होती हैं इचिंग की, और जैसे अभी वेदर भी कभी भी चेंज होता है तो उसमें आपको प्रॉपर केयर करनी बहुत ज़रूरी है। उसमें अगर आप प्रॉपर केयर नहीं करते हैं तो वो आपका धीरे-धीरे प्रॉब्लम्स जो बढ़ने लगती हैं। इचिंग आप जैसे ही धीरे-धीरे इचिंग स्टार्ट हुई, अगर आप हाइड्रेट स्किन को प्रॉपर नहीं कर रहे हैं, प्रॉपर उसको नरिश नहीं कर रहे हैं, तो पहले ही इचिंग स्टार्ट होगी, आप उसको स्क्रैच करेंगे, उससे स्किन डैमेज होने लगती है। जब स्किन डैमेज होगी तो फिर इन्फेक्शंस वगैरह बहुत ईजिली आपको, अ, पकड़ने लगते हैं। तो ये सारी की सारी चीज़ें जो हैं होने लगती हैं। तो इसीलिए स्किन केयर बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण है। अगर आप स्किन केयर कर रहे हैं तो समझो आप अपनी पूरी बॉडी की केयर कर रहे हैं।
डॉक्टर साहब, आप बार-बार यहाँ पर बोल रहे हैं कि स्किन की केयर, अ, करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, लेकिन वो किस तरह से करें, किस तरह से अपने आप, अपनी स्किन को हेल्दी रखा जा सकता है?
जी। जी, अगर हम बात करें डेली रूटीन की, कि सपोज, अ, जैसे सुबह-सुबह आप बात लेते हैं तो नहाने में क्या है, एक तो आप ज़्यादा गर्म पानी का यूज़ ना करें, है ना। नॉर्मल जो चीज़ें हम रोज़मर्रा के जो जीवन में होते हैं उन्हीं चीज़ों पर हम बात करेंगे कि सबसे पहले जो टेम्परेचर जो वाटर का है वो आपका बिल्कुल नॉर्मल हो। उसमें आपको ज़्यादा अगर गर्म पानी करेंगे तो वो एक्सेसिव ड्राई स्किन जो है हो जाती है। दूसरा है कि आप प्रॉपर उसकी नरिशिंग करें, उसके लिए आप कोई भी अच्छा सा मॉइस्चराइज़र यूज़ कर सकते हैं। मैं जो अपने पेशेंट को प्रेफर करता हूँ ज़्यादा कोकोनट ऑयल लगाने के लिए बोलता हूँ, क्योंकि ईजिली अवेलेबल है और वो आपका बिल्कुल नेचुरल है। तो आप नहाने के बाद कोकोनट ऑयल अच्छे से मसाज कर सकते हैं। अगर स्किन में ज़्यादा ड्राइनेस है, स्किन बहुत ज़्यादा एक्स्ट्रा ड्राई है, तो आप जो पानी आपने यूज़ किया है, खासकर सर्दियों के लिए, क्योंकि नॉर्मली ठंडे पानी से नहाना पॉसिबल नहीं हो पाता है और कई बार लोग थोड़ा सा ज़्यादा टेम्परेचर अच्छा लगता है कि ज़्यादा गर्म पानी हो, तो उसमें आप कोकोनट ऑयल ऐड कर सकते हैं, लेकिन ल्यूक वार्म वाटर हो, मतलब ज़्यादा एक्सेसिव नहीं करना है। और उसके बाद नहाने के बाद आप अच्छे से पोंछें, जो टॉवल वगैरह है उसको रब ना करें ज़्यादा, टैप करके आप बॉडी को जो है सुखाएं। उसके बाद फिर अच्छी क्वांटिटी में कोकोनट ऑयल, एक तो होता है कि भाई आपने हल्का हल्का सा जो है कोकोनट ऑयल अप्लाई कर लिया, तो ऐसा नहीं करना है, थोड़ी सी अच्छी क्वांटिटी में ज़्यादा कोकोनट ऑयल इसके साथ बॉडी पे मसाज करनी है कि प्रॉपर नरिशिंग हो सके। और उस नरिशिंग के बाद आप उसको अगर लगता है कि भाई बहुत सारे लोगों का क्वेश्चन होता है कि जी अगर हम कोकोनट ऑयल वगैरह यूज़ करते हैं तो पूरा दिन फिर अच्छा नहीं लगता, चिपचिपा टाइप का लगता है, तो उसके लिए ये ऑप्शन है कि आप मसाज करने के बाद उसको प्रॉपर आप टॉवल से हल्के हल्के से क्लीन कर सकते हैं कि जो एक्स्ट्रा ऑयल है वो आपका जो है हट जाएगा और जितना भी जो इंटरनल हमें चाहिए जो हाइड्रेट रखने के लिए वो आपका जो है हमें मिल जाता है। और उसको भी ज़रूरी है कि अगर पॉसिबल है सर्दियों जैसे मौसम में या फिर आपका जब भी स्किन ज़्यादा ड्राई है तो आप सुबह शाम दोनों टाइम आप मसाज कर सकते हैं। उसके अलावा आप आलमंड ऑयल है यानी कि बादाम का तेल, या फिर आपका जो अगर थोड़ी बहुत ज़्यादा ईचिंग होती है तो आप जैतून का तेल वो भी यूज़ कर सकते हैं। तो नेचुरल ऑयल्स ज़्यादा आप प्रेफर कीजिएगा कि नेचुरल ऑयल का मतलब जो जिस तरह से हैं उस तरह से ही हमको मिल रहे हैं। कुछ जैसे ज़्यादा एसेंशियल ऑयल्स वगैरह होते हैं उनकी यूज़ ना करके, कॉस्मेटिक ऑयल्स का यूज़ ना करके नेचुरल ऑयल का ज़्यादा आप यूज़ करें।
मतलब कुल मिला के ये है कि सुबह उठने से नहाने तक में आपको स्किन का ख्याल रखना शुरू कर देना चाहिए।
बिल्कुल बिल्कुल जी।
और उसके बाद जिस तरह से आपने भी जिक्र किया बदलते मौसम का प्रभाव पड़ता है, तो मौसम लगातार बदलता है और उसका उस टाइम पे हम केयर नहीं करते हैं, तो बदलते मौसम में कैसे केयर करें, क्योंकि अब सर्दियाँ भी नज़दीक हैं।
जी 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 बिल्कुल। हाँ, सर्दियों के मौसम में स्किन की प्रॉब्लम्स जो है वो ज़्यादा बढ़ जाती हैं और वो भी इचिंग से रिलेटेड, क्योंकि जैसे गर्मियों की बात करें तो उसमें फंगल इन्फेक्शंस वगैरह जो है वो थोड़े से ज़्यादा बढ़ जाते हैं जो स्वेटिंग के कारण होते हैं।
हम्म हम्म। जी। हम्म हम्म हम्म। हम्म हम्म।
वहीं पे सर्दियों में ड्राइनेस की जो मोस्ट कॉमन प्रॉब्लम है वो ड्राइनेस है। तो उसके लिए आप नॉर्मली क्या है, जो हम गर्मियों में स्वेटिंग वगैरह में जो सोप वगैरह यूज़ कर रहे हैं वही हम सर्दियों में भी यूज़ करने लगते हैं। तो एक तो साबुन के यूज़ से सर्दियों में बचें। आपको क्या है, कोई भी ऐसी ज़्यादा जो डीप साबुन होती है वो यूज़ नहीं करनी है, यानी कि जिसमें केमिकल्स वगैरह ज़्यादा होते हैं, है ना। आपके सल्फेट फ्री, पैराबीन फ्री जो आपकी सोप आती हैं वो यूज़ कीजिएगा। हाइड्रेट रखें स्किन को, मॉइस्चराइज रखें, उस तरह की सोप यूज़ कीजिएगा। नहाने के बाद प्रॉपर जो है, जैसे मैंने बताया था अभी कि नरिशिंग के लिए आप कोई भी मॉइस्चराइज़र या फिर कोकोनट ऑयल वगैरह का यूज़ कर सकते हैं, वो इसको स्मूथ रखेगा। और कई बार लोगों को लगता है कि इसको किस तरह से मतलब उनको पता लगे कि स्किन ज़्यादा ड्राई है, तो आप जब भी अगर स्किन ड्राई होगी तो हल्का सा भी अगर ऐसे स्क्रैच करेंगे स्किन पे तो वाइट वाइट पूरा हो जाएगा।
हम्म हम्म।
अगर आपकी स्किन हाइड्रेट है प्रॉपर तो आप कितना भी स्क्रैच कर लीजिएगा उस पर जो है मतलब उस तरह के वाइट स्पॉट नहीं आते हैं, तो आपको पता है कि हाँ भी स्किन जो है प्रॉपर हाइड्रेट है।
हम्म हम्म। हम्म। तो अपनी स्किन टाइप इस तरह से आप पता कर सकते हैं। और दूसरा जो स्किन केयर होता है वो स्किन टाइप के अकॉर्डिंग ही होता है।
जी। हाँ, नॉर्मली देखा गया है कि जिन लोगों की स्किन बहुत ज़्यादा ऑयली है सर्दियों में उनकी स्किन भी थोड़ा सा जो है ड्राई हो ही जाती है।
हम्म हम्म। ड्राई हो जाती है। हम्म, हम्म, हम्म।
हाँ, अभी अ, किसी को है कि फेस पे बहुत ज़्यादा एक्ने की प्रॉब्लम है, है ना, सेबेशियस ग्लैंड ज़्यादा एक्टिव है, सर्दियों में भी ज़्यादा ऑयल प्रोड्यूस हो रहा है इंटरनली, तो उन लोगों को मॉइस्चराइजर वगैरह फेस पे थोड़ा सा जो है बचाना चाहिए कि अगर वो फेस पे भी मॉइस्चराइजर लगाएंगे या फिर उस तरह की चीज़ें लगाते रहेंगे या ऑयल सपोज फेस पे लगा रहे हैं तो फेस के लिए ऑयल वगैरह जो फेस के लिए नहीं है, हम बात कर रहे थे बॉडी के लिए।
जी, जी। हम्म, हम्म, हम्म। हम्म, हम्म। हम्म, हम्म।
फेस के लिए आप कोई भी नॉन कोमोडोजेनिक प्रोडक्ट मॉइस्चराइजर वगैरह वो यूज़ कर सकते हैं कि जो पोर्स को ब्लॉक नहीं करेगा, ठीक है। और इसके अलावा फिर सनस्क्रीन, हाँ मेन सबसे ज़्यादा ज़रूरी है सर्दियों के मौसम में। हमको क्या लगता है कि भाई जो धूप तो इतना है नहीं, तो हम लोग सनस्क्रीन वियर नहीं करते हैं, सनस्क्रीन लगा के बाहर नहीं जाते हैं, तो वो स्किन को सबसे ज़्यादा डैमेज करता है।
हम्म, हम्म, हम्म। जी, जी, जी।
क्योंकि अ, अगर नॉर्मली जो यूवी रेज हैं, हम लोगों को लगता है कि जो लाइट है, लाइट हमको जो है डैमेज कर रही है, है ना, धूप, लेकिन उसमें जो यूवी रेज हैं जो नॉर्मली दिखती नहीं है वो डैमेज करती हैं।
हम्म, हम्म। हम्म, हम्म, हम्म। जी। हम्म, हम्म, हम्म।
इवन
जनरली डॉक्टर ये होता है कि गर्मियों के मौसम में हम सनस्क्रीन यूज़ कर लेते हैं क्योंकि हम ज़्यादा टच में होते हैं सनरेज़ के, लेकिन दूसरे मौसम में हम लोग अवॉइड कर देते हैं, तो क्या वो ठीक रहता है?
जी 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 हाँ जी, हाँ जी। देखिएगा, गर्मी सर्दी यूवी रेज तो वो हर मौसम में रहते ही हैं, है ना।
हम्म, हम्म।
इतना ज़रूर होता है कि अगर धूप बहुत तेज़ है या फिर गर्मियों के मौसम में या फिर कहीं हम ज़्यादा हाइट वाले एरिया में हैं तो उधर यूवी रेज की जो फ्रिक्वेंसी है या नॉर्मली बोलेंगे उनका असर जो है वो आपका ज़्यादा इंक्रीज हो जाता है।
जी। हम्म, हम्म। हम्म, हम्म।
बट सर्दी का मौसम है, चाहे गर्मी का मौसम है, बरसात का मौसम है, इवन अगर बादल भी हैं तो बादलों में से भी लगभग 90% जो यूवी रेज हैं वो आपका बादल को भी क्रॉस करके आ जाते हैं, है ना।
जी। हम्म, हम्म, हम्म।
तो उसका मतलब ऐसा नहीं कि अगर छाँव हो रही है तो डायरेक्ट आप मतलब सनस्क्रीन वगैरह यूज़ ना करें।
जी।
अब सनस्क्रीन भी जो है दो तरह से होते हैं। एक तो आपके सनस्क्रीन जो प्रॉपर होते हैं, सनस्क्रीन का क्या वर्क होता है कि अगर आप सनस्क्रीन बॉडी के ऊपर लगा रहे हैं, ठीक है, तो वो जो यूवी रेज है उनको एब्जॉर्ब कर लेते हैं, जिससे कि जो यूवी रेज है वो हमारी स्किन में अंदर तक नहीं पहुंच पाते हैं।
हम्म, हम्म। हम्म, हम्म।
जो सेम काम जो हमने पिछले एपिसोड में अपना डिस्कस किया था, जो मेलानोसाइट्स करते हैं, है ना, जो मेलानिन बॉडी में जो है वो करता है।
हम्म, हम्म। हम्म, हम्म, हम्म। जी, हाँ।
वहीं पे सन ब्लॉक जो दूसरी टर्म है, सनस्क्रीन और सन ब्लॉक, सन ब्लॉक्स क्या करते हैं, वो यूवी रेज को अंदर जाने से ही रोक देते हैं, उनको वहीं पे ही ब्लॉक कर देते हैं।
हम्म, हम्म। जी।
जैसा कि जिंक ऑक्साइड वगैरह होते हैं जो इंग्रेडिएंट्स आपके सनस्क्रीन वगैरह में होते हैं। तो सबसे ज़्यादा जो ज़रूरी है वो ब्लॉक करना जो है वो ज़्यादा ज़रूरी है, है ना, कि अगर आप ब्लॉक कर रहे हैं तो इसका मतलब वो आपकी हंड्रेड परसेंट प्रोटेक्शन है। जो कि आप सबसे ज़्यादा जो ज़रूरी है या सबसे ज़्यादा जो इफेक्ट उसमें डालता है वो है आपका प्रॉपर कवरिंग। अगर आपने सपोज अम्ब्रेला लिया है तो आप सन, अ, मतलब रेज को जो है आप प्रॉपर ब्लॉक कर रहे हैं, है ना, या फिर आपने अगर कपड़ा वगैरह अगर फेस पे अपने आप कवर करके जा रहे हैं तो वो आप प्रॉपर ब्लॉक कर रहे हैं, ठीक है।
हम्म, हम्म। हम्म, हम्म। हम्म, हम्म। हम्म, हम्म।
तो उसी लिए कि जिन लोगों का बाहर का आउटडोर वर्क ज़्यादा होता है या फिर जिन लोगों को बहुत थोड़े टाइम के लिए बाहर वर्क ज़्यादा है, तो उसमें मैं एडवाइस करता हूँ कि आप फेस को जो है कवर अगर करेंगे तो उससे दो चीज़ों का फ़ायदा है।
हम्म, हम्म। जी।
एक तो आप जो डायरेक्ट पॉल्यूशन वगैरह है जो स्किन को डैमेज करता है, है ना, उससे आप प्रोटेक्ट कर रहे हैं स्किन को।
हम्म, हम्म, हम्म। जी।
सेकंड क्या है, सेकंड आप जो नॉर्मली धूप वगैरह जो डायरेक्ट लग रही है, आप उससे प्रॉपर प्रोटेक्ट कर रहे हैं, तो हमारी प्रोटेक्शन जो है वो दोनों चीज़ों से हो रही है।
हम्म,
वहीं पे जो लोग बाइक वगैरह चलाते हैं उनको हम एडवाइस करते हैं कि आप हेलमेट भी वियर कीजिएगा और उसके पहले जो है आप अपना पूरा उसको हैंकी वगैरह से कवर कीजिएगा, तो वो डबल प्रोटेक्शन हो गया, है ना, सेफ्टी भी हो गया और साथ के साथ आपका पॉल्यूशन और सन से जो है वो प्रोटेक्शन हो गया।
हम्म, हम्म, हम्म। हम्म, हम्म,
तो वही है कि केयर जब तक आप नहीं करेंगे स्किन की तब तक प्रॉपर जो है आप उसको मेंटेन नहीं कर पाएंगे।
हम्म। डॉक्टर साहब, इसी से जुड़ा हुआ सवाल भी हमारे पास आया है। गाजियाबाद से अमित ने व्हाट्सएप में ये सवाल पूछा है कि बाइक वो चलाते हैं और करीब करीब 30-40 किलोमीटर उन्हें रोज़ बाइक से आना जाना पड़ता है, तो ऐसे में जो उनके हाथ हैं वो काले पड़ गए हैं, तो फिर क्या कर सकते हैं वो?
जी, अगर आप कंटिन्यूअसली कहीं बहुत ज़्यादा मतलब फ्रिक्वेंटली आप जा रहे हैं या फिर आपका एक्सपोजर सन से जो है वो बहुत ज़्यादा है, तो वो स्किन को डैमेज करने लगता है, जिसको हम सनबर्न नॉर्मली बोलते हैं, सनबर्न या फिर टैनिंग।
हम्म, हम्म। बिल्कुल। हम्म, हम्म, हम्म। हम्म, हम्म।
ठीक है, ये एक नेचुरल रिएक्शन है हमारी बॉडी को प्रोटेक्ट करने के लिए कि बॉडी जो है, जो आपकी सेल्स हैं, है ना, जो मेलानोसाइट्स हैं, वो ज़्यादा मेलानिन प्रोड्यूस कर रही हैं बॉडी को प्रोटेक्ट करने के लिए।
जी। हम्म, हम्म, हम्म।
तो इसका सिर्फ एक ही रास्ता है, या तो आप अच्छे से सनस्क्रीन अप्लाई कीजिएगा या फिर आप प्रॉपर जो है आजकल जैसे ग्लव्स वगैरह आते हैं थोड़े से बड़े, या फिर आप फुल स्लीव की शर्ट पहनिएगा कि वो प्रॉपर आपका ब्लॉक हो सके।
जी। हम्म, हम्म।
तो अगर आप रेगुलर की जो टैनिंग आ चुकी है वो तो एकदम ख़त्म नहीं होगी, है ना, उसको कम से कम भी अगर आप उस पर कुछ मेडिसिन यूज़ नहीं कर रहे हैं तो आपका कम से कम भी वो five six month proper clean होने में लगते हैं उसको।
हम्म, हम्म। हम्म, हम्म।
अगर आप ये वहीं पे कुछ होम रेमडीज़ वगैरह यूज़ करेंगे, जैसा हमने अपने लास्ट एपिसोड में डिस्कस किया था, तो उनसे हम थोड़ा सा जल्दी उसको रिकवर कर सकते हैं।
हम्म, हम्म।
लेकिन अमित जी, आपके लिए ज़रूरी है कि आप प्रॉपर जब भी बाहर जा रहे हैं कोशिश करें कि फुल स्लीव्स पहने और साथ के साथ अपना सनस्क्रीन वगैरह अप्लाई कीजिएगा। अगर आपका बहुत ज़्यादा नॉर्मली रहे बाहर का कि आपको जाना ही पड़ता है, तो आप कम से कम भी एस पी एफ थर्टी जो है आप लगा सकते हैं।
साथ ही डॉक्टर साहब, जिस तरह से आपने बताया कि सर्दियों में किस तरह से केयर करनी चाहिए, गर्मियों में किस तरह से केयर करनी चाहिए, सर्दियों में जिस तरह से बहुत ज़्यादा मॉइस्चराइज़र की ज़रूरत पड़ती है क्योंकि स्किन ड्राई होती है, गर्मी में क्या करना चाहिए?
जी। हम्म, हम्म। गर्मी में भी आपको जो है जिन लोगों को स्किन की कोई प्रॉब्लम है, जैसे सपोज इचिंग वगैरह हो गया है ना, तो इचिंग अगर आपको है तो मैं ऑलवेज एडवाइस करता हूँ कि भाई आप मेडिसिन ज़्यादा यूज़ ना करके पहले आप सिंपल सनस्क्रीन यूज़ कीजिएगा।
हम्म, हम्म।
ठीक है, तो उसमें आप सनस्क्रीन यूज़ कर सकते हैं और वो भी उस तरह से कि जो आपकी ग्रीसी ना हो, है ना, कि कई बार चिपचिपे सनस्क्रीन जो है या फिर जो मॉइस्चराइजर विद मॉइस्चराइजर सनस्क्रीन होते हैं तो वो आपको गर्मियों में यूज़ नहीं करने हैं।
हम्म, हम्म।
उसमें आपको जेल बेस्ड सनस्क्रीन जो है, जेल बेस्ड सनस्क्रीन आप यूज़ कीजिएगा तो वो आपका प्रॉपर पेनिट्रेट भी हो जाते हैं स्किन में और फेस पे कुछ दिखता भी नहीं है।
हम्म, हम्म। हम्म,
वहीं पे जिन लोगों को, क्योंकि गर्मी में थोड़ा सा सीबम ज़्यादा बनता है, ऑयल ज़्यादा आता है, स्वेट ज़्यादा आता है, तो उस कंडीशन में भी आपको जो है उसी तरह की सनस्क्रीन जो है यूज़ करनी है। अभी सनस्क्रीन का हम जिक्र कर रहे हैं तो सबसे ज़्यादा जो कंफ्यूज करने वाली बात होती है कि आजकल जैसे टर्म आ रही है कि कोई भी आपको बताता है कि भैया सनस्क्रीन जो है डे लॉन्ग है, यानी कि पूरा दिन चलती है, या फिर आपकी वाटर प्रूफ है, वाटर रेजिस्टेंस है। तो देखिए इस तरह से मतलब कुछ नहीं होता है। कोई भी जो सनस्क्रीन है वो मैक्सिमम ज़्यादा से ज़्यादा थ्री आवर्स तक प्रोटेक्ट कर सकती है, यानी कि जो लगाने का टाइम है वो आपका सनस्क्रीन को कम से कम भी आपका तीन घंटे के बाद आपको रिपर मतलब वापस से जो है करना पड़ेगा, है ना, आपको रिपीट करना पड़ेगा।
हम्म, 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 हम्म। तो और कौन सा सनस्क्रीन हमें चुनाव करना चाहिए कि कौन सा हमें यूज़ करना है?
जी, सनस्क्रीन जो ह्यूमन हमारा जो अलग-अलग स्किन का टेक्सचर है उसके अकॉर्डिंगली हम उसको चूज़ कर सकते हैं।
हम्म हम्म।
जैसे इंडियन स्किन है टाइप 4, उसके लिए आपका अगर आपका एक्सपोजर बहुत ज़्यादा नहीं है या इंडोर वर्क है, स्किन सेंसिटिव है, तो S P F fifteen to S P F thirty जो है मोर देन सफिशिएंट है।
ठीक है। हम्म हम्म। हम्म हम्म। ठीक है।
बट अगर आप कोई भी प्रोसीजर ले रहे हैं, कोई भी आप स्किन का ट्रीटमेंट ले रहे हैं, आपने कोई लेज़र वगैरह ट्रीटमेंट लिया है, तो वहाँ पे आपका प्रोटेक्शन आपको बहुत ज़्यादा चाहिए। तो उसके लिए आप एस पी एफ फिफ्टी या S P F fifty plus sunscreen जो है वो यूज़ कर सकते हैं, लेकिन डॉक्टर की गाइडेंस के अकॉर्डिंगली। मतलब नॉर्मल अगर आप रूटीन में यूज़ करना चाह रहे हैं तो एस पी एफ फिफ्टी वगैरह की जरूरत नहीं है, S P F fifteen to S P F thirty आप यूज़ कर सकते हैं।
hmm hmm. हम्म
वो भी अगर स्किन बहुत ज़्यादा ऑयली है आपकी तो आपको जेल बेस्ड सनस्क्रीन चाहिए। अगर एक्सेसिव ड्राई स्किन है तो आप कोई भी क्रीम बेस्ड सनस्क्रीन जो है यूज़ कर सकते हैं, बट वो नॉन कॉमेडोजेनिक होना चाहिए, क्योंकि आप अगर जिंक वगैरह, जिंक ऑक्साइड वगैरह या फिर टाइटेनियम ऑक्साइड वगैरह के सनस्क्रीन को यूज़ कर रहे हैं या फिर कोई केमिकल सनस्क्रीन यूज़ कर रहे हैं तो वो स्किन को हार्म भी आपका पहुंचा सकता है, मतलब पोर्स को ब्लॉक कर सकता है, तो वो नॉन कॉमेडोजेनिक होना चाहिए, यानी कि वो पिंपल्स प्रोड्यूस ना करे।
हम्म हम्म। साथ ही डॉक्टर साहब आगे बढ़ेंगे, एक सवाल भी ले लेते हैं।
जी।
बृजमोहन ने हमें सवाल किया है झारखंड से, उन्होंने ये सवाल पूछा है हमसे कि उनको खुजली बहुत ज़्यादा होती है, स्किन एलर्जी की उनको प्रॉब्लम है, तो उसके पीछे क्या रीज़न है और वो क्या कर सकते हैं?
हम्म हम्म। देखिए, स्किन एलर्जी अगर दो तरह से है, या तो अगर उनको कोई भी इन्फेक्शन वगैरह हुआ है, है ना, जैसे कि कोई भी फंगल इन्फेक्शन वगैरह है वो है, अगर फंगल वगैरह है या फिर और भी कोई उस तरह की डिजीज़ है तो उसके लिए तो प्रॉपर मेडिसिन चाहिए, है ना, उसको हम एज ए केयर उसको नहीं कर सकते।
हम्म हम्म। जी। हम्म हम्म।
कई बार सबसे बड़ी प्रॉब्लम होती है कि कई बार लोगों को सीवियर इन्फेक्शंस होते हैं और उसको सिंपल ईचिंग वगैरह जान के जो है ऐसे ही घर पे कुछ ना कुछ नुस्खे जो है यूज़ करते रहते हैं, और जब स्किन बहुत ज़्यादा डैमेज होती है तब वो हमारे पास आते हैं कि भाई अब इसका क्या करें, या फिर कोई भी सपोज इन्फेक्शन हुआ, पहले कोई भी क्रीम नॉर्मली यूज़ कर ली, किसी ने भी बता दिया कि भाई ये वाली क्रीम यूज़ कर लो, तो वो धीरे धीरे स्किन की डिजीज़ वो बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है और फिर उसको टाइम भी ज़्यादा चाहिए क्योर होने के लिए।
हम्म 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 हम्म। जी। हम्म हम्म।
ठीक है, अभी इस कंडीशन में क्या है कि अगर उनको नॉर्मली सिर्फ ईचिंग है तो वो प्रॉपर केयर से जो है उसको सही कर सकते हैं। जैसे कि अभी हमने बताया कोकोनट ऑयल प्रॉपर यूज़ करें, स्किन को हाइड्रेट रखें, ज़्यादा कोई केमिकल्स वगैरह यूज़ मोस्टली मोस्टली जो इचिंग अगर आपका बिना किसी इरेप्शंस के है, है ना, तो उस कंडीशन में क्या है, उस कंडीशन में आपका या तो कई बार छोटे-छोटे इरेप्शंस हो जाते हैं, जैसे अलग-अलग है, स्कैबीज हो गया जो नॉर्मली बहुत जल्दी फैलती है, उसमें इचिंग बहुत ज़्यादा सीवियर होती है, तो वो सारी चीज़ें हैं जो आप मेडिसिन बिना मेडिसिन के पॉसिबल नहीं है सही होना।
हम्म हम्म। तो ये क्या ड्राइनेस की वजह से ये प्रॉब्लम होती है जो? अच्छा। हम्म हम्म। हम्म हम्म हम्म। जी। हम्म हम्म हम्म। हम्म हम्म हम्म।
प्रॉपर मेडिसिन और साथ के साथ प्रॉपर केयर, ठीक है।
हम्म हम्म।
लेकिन अगर नॉर्मली थोड़ी बहुत भी ड्राइनेस है, नॉर्मली थोड़ा बहुत भी अगर उनको लग रहा है कि भाई कोई इरेप्शंस वगैरह नहीं है, कोई इन्फेक्शन नहीं है, सिर्फ खारिश जिसको बोलते हैं नॉर्मली हो रही है, तो उसके लिए आपको प्रॉपर जो है आप हाइड्रेट कीजिएगा स्किन को, डाइट अच्छी रखिएगा।
जी। हम्म हम्म।
कई बार अ, लोगों की डाइट उस तरह हो जाती है कि स्पाइसी बहुत ज़्यादा ले रहे हैं, है ना, पिकल्स वगैरह का बहुत ज़्यादा यूज़ कर रहे हैं, अलग अलग चीज़ें बहुत ज़्यादा जो है इरिटेट करती हैं, मतलब उस तरह की चीज़ें बहुत खा रहे हैं, तो उनसे भी कई बार जो है आपका बर्निंग सेंसेशन टाइप की जो है हो जाती है।
हम्म, हम्म। जी। हम्म, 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 हम्म। हम्म, हम्म। मतलब सादा खाना आप खाइए, ज़्यादा स्पाइस और ऑयली फूड से।
हाँ, हाँ, वो भी वो भी कहीं न कहीं जो है आपको इचिंग एक तरह से बढ़ा देते हैं।
हम्म, हम्म।
वो फ़ील भी क्या होगा कि जब भी हम बहुत ज़्यादा अ, मिर्ची वाला कुछ खा लेते हैं तो एकदम इ इरिटेशन टाइप की होने लगती है।
हम्म, हम्म। जी, जी, जी। हम्म, हम्म, हम्म।
तो अपना बिल्कुल सात्विक भोजन जिसको बोलते हैं वो रखिएगा, अपना सलाद वगैरह ज़्यादा लें।
जी। हम्म, हम्म।
वाटर इनटेक क्योंकि अ, सपोज़ एक फ्यूल का काम करता है वाटर हमारी स्किन के लिए, है ना?
जी।
कि वो हाइड्रेट करना इंटरनली अब हमने एक्सटर्नली तो बहुत ज़्यादा बातें कर ली हैं, लेकिन इंटरनली बहुत ज़्यादा ज़रूरी है।
<laughs>
तो कम से कम भी 5 से 6 लीटर पानी मैं बोलता हूँ कि आप ज़रूर पिएँ, खाली पेट सुबह-सुबह उठ के लगभग कम से कम 1 से डेढ़ लीटर पानी आप ज़रूर पिएँ।
हम्म, हम्म। हम्म, हम्म।
अब कई बार लोग बोलते हैं कि भई अ, सिंपल एक बार में ही हम 1 से डेढ़ लीटर पानी डॉक्टर साहब नहीं पी सकते हैं, तो उसके लिए बहुत अच्छी ट्रिक है कि आप एक गिलास से स्टार्ट करें और एक गिलास से स्टार्ट करके जैसे पहले दिन एक गिलास लिया, फिर डेढ़ गिलास लिया, 2 गिलास लिया, उस तरह से आप धीरे-धीरे बढ़ाएंगे।
हम्म, हम्म।
और अगर आप किसी भी चीज़ को रूटीन में लगभग, ऐसा साइंस बोलता है कि किसी भी चीज़ को अगर हम रूटीन में लगभग 30 डेज़ तक करते हैं तो वो हमारी हैबिट बन जाती है।
हम्म। जी। हम्म, हम्म, हम्म।
और आप एक बार उसको as a medicine 30 days तक लीजिएगा, फिर मैं दावे के साथ कह सकता हूँ कि आप बगैर पानी पिए रह ही नहीं सकेंगे सुबह को।
हम्म, हम्म। बिल्कुल, तो पानी पीना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। अगर आप अपनी स्किन को हेल्दी रखना चाहते हैं तो बहुत ज़्यादा पानी आपको यहाँ पर पीने की ज़रूरत है। डॉक्टर साहब, एक और सवाल यहाँ पर है, संदीप ने झारखंड से हमें ये सवाल पूछा है कि 3-4 साल से उनको फंगल इन्फेक्शन की प्रॉब्लम है और वो बहुत ज़्यादा इससे परेशान हैं।
हम्म। जी जी, देखिएगा अभी जो ये मौसम चल रहा है थोड़ा सा ह्यूमिड वाला मौसम है और गर्मियाँ जैसे ही स्टार्ट होती हैं फंगल इन्फेक्शन जो हैं वो बहुत ज़्यादा बढ़ जाते हैं।
हम्म, हम्म। जी।
उसके पीछे रीज़न क्या है कि फंगल इन्फेक्शन को सबसे ज़्यादा जो ट्रिगर करता है, जो टारगेट करता है, वो आपका स्वेटिंग है, है ना।
हम्म, हम्म।
अभी जिन लोगों का थोड़ा सा आउटडोर वर्क होता है कि कुछ भी कर रहे हैं, स्वेटिंग आ रही है, आके सूख रही है, या फिर जैसे सपोज लोग जिम जाते हैं, है ना, जिम गए, जिम जाने के बाद आए घर पे, तो एक ह्यूमन नेचर है, हमको लगता है कि भी आप सपोज बाहर जा रहे हैं, स्वेटिंग बहुत ज़्यादा हो रही है, आपको लगेगा कि भाई घर जाके बात लेंगे, लेकिन जैसे ही हम लोग ठंडे एनवायरनमेंट में वापस आते हैं, एसी वगैरह में वापस आते हैं, तो क्या है कि वो अर्ज जो है, मतलब जो मन कर रहा था नहाने के लिए, क्लीन करने के लिए, वो खत्म हो जाती है।
जी।
हमें लगता है कि अब बिल्कुल ठीक है, पसीना सूख गया, सारी चीज़ बिल्कुल टेम्परेचर एकदम कंफर्टेबल हो गया है, लेकिन उस कंडीशन में क्या है, जो स्वेटिंग हुई है वो आके ड्राई होने लगती है और वहीं से ही फंगल इन्फेक्शन स्टार्ट होने लगते हैं।
हम्म, हम्म, हम्म। हम्म, हम्म। जी।
तो फंगल इन्फेक्शन को क्योर करने के लिए सबसे ज़्यादा ज़रूरी जो चीज़ है वो है हाइजीन।
हम्म, हम्म।
प्रॉपर हाइजीन मेंटेन करें, सुबह शाम दोनों टाइम अपना जो है बाथ लें, प्रॉपर जो है ऑयलिंग वगैरह अच्छे से करें।
हम्म, हम्म।
अगर लेकिन फंगल इन्फेक्शन है तो उसके लिए एंटी फंगल ट्रीटमेंट लें।
जी।
हमारा जो होम्योस्थेटिक में ट्रीटमेंट होते हैं अपने प्रॉपर जो मेडिसिनल ट्रीटमेंट है वो प्रॉपर लें।
हम्म, हम्म।
अब लोगों के लिए सबसे ज़्यादा होता क्या है कि अगर कोई भी किसी भी इंडिविजुअल को इन्फेक्शन हुआ है तो सबसे पहले जो उसके मन में बात आती है कि क्रीम्स यूज़ कर लें।
हम्म, हम्म।
अभी कोई भी एंटी फंगल आपको बहुत ईजिली मार्केट में मिल जाते हैं। हमने कोई भी एंटी फंगल यूज़ किया तो यूज़ करने के विद इन टू थ्री डेज़ के अंदर अंदर ही वो हील हो जाता है, लगता है कि अब क्लीन हो गया है, है ना, सिर्फ स्पॉट रह गए हैं।
हम्म, हम्म। हम्म, हम्म। क्लीन हो गया है। हम्म।
लेकिन जैसे आप उसको बंद करते हैं वापस और ज़्यादा एक ग्रेजुअली जो है वापस से इंक्रीज हो जाता है, जितना पहले था उससे ज़्यादा इंक्रीज हो जाता है।
हम्म, हम्म, हम्म। हम्म, हम्म।
तो उस कंडीशन में धीरे आप फिर क्या है, फिर आप फिर कुछ दिन के लिए क्रीम अप्लाई करेंगे, फिर वो थोड़ा सा जो है ठीक हो जाएगा, फिर आप अप्लाई करेंगे, फिर तो उस तरह से बढ़ते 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 हमारी बीमारी जो है फंगल इन्फेक्शन की वो बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है, धीरे धीरे पूरे एरिया को कवर करने लगती है। इवन हमारे पास जो ऐसे ऐसे मतलब पेशेंट आते हैं कि बिल्कुल छोटे से थाइज वगैरह से जो आपके ऐसे फोल्ड वाला एरिया जहाँ पे भी होता है उससे फंगल इन्फेक्शन स्टार्ट होता है और बढ़ते बढ़ते वो पूरी बॉडी पे फैल जाता है।
हम्म, हम्म।
तो फंगल आपको समझना जरूरी है कि अगर फंगल इन्फेक्शन है तो मिनिमम थ्री मंथ्स का ट्रीटमेंट लेना ही पड़ता है, चाहे वो आपके आठ दिन में आपको लगता है कि ठीक हो गया है, वो ठीक मेडिसिन की वजह से होता है जो आप एंटी फंगल यूज कर रहे हैं।
हम्म, हम्म। जी, तो ये कब तक कंटिन्यू करना चाहिए?
तो एक आइडियल जी जी जी
क्योंकि जनरली लोगों की ये प्रॉब्लम होती है, फंगल इन्फेक्शन या किसी भी तरह का इन्फेक्शन होता है और वो ट्रीटमेंट बीच में छोड़ देते हैं जब उनको फील होता है।
जी उसके लिए सबसे अच्छी जो मैं एक गाइडलाइन कह सकते हैं या फिर सबसे बड़ा इंडिकेशन जो मैं बताता हूँ कि आप जब तक मेडिसिन यूज कीजिएगा, जब तक इन्फेक्शन जहाँ पे भी रिंगवॉर्म टाइप का हुआ है कि जब वो हील होता है तो उसका स्पॉट डिस्कलरेशन टाइप की पीआईएच टाइप का थोड़ा सा रह जाता है, तो जब तक वो आपका नॉर्मल स्किन के साथ मैच ना हो जाए, है ना, तब तक मेडिसिन कंटिन्यू करने चाहिए।
हम्म, हम्म। जी। हम्म, हम्म। हम्म, हम्म। अ, वक्त बहुत कम बचा है, तो जाते-जाते स्किन केयर के लिए कुछ टिप्स आपसे चाहेंगे।
जी जी, क्योंकि स्किन हमारा ऐसा टॉपिक है कि लगभग मुझे लगता है कि अगर पूरा दिन भी डिस्कस करें तो भी कम टाइम मिलेगा।
बिल्कुल।
तो अच्छी आपको अगर स्किन पानी है तो डाइट बहुत ज़्यादा ज़रूरी है।
हम्म, हम्म।
आप बाहर से कुछ भी लगा लीजिएगा, जब तक अंदर से आप उसको प्रॉपर नरिश नहीं करेंगे तब तक स्किन अच्छी नहीं हो सकती है। फ्रूट जूस ज़्यादा लें, लिक्विड डाइट ज़्यादा लें और सिट्रस फ्रूट्स जितने हैं वो ज़्यादा लीजिएगा, सैलेड वगैरह खाइएगा, खीरा ज़्यादा खाइए और आप मौसमी वगैरह का पाइनएप्पल जूस ज़्यादा ले सकते हैं, मिल्क अच्छे से कंज्यूम कीजिएगा और साथ के साथ हाइड्रेट स्किन को ज़रूर कीजिएगा। तो जब आप एक्सटर्नली और इंटरनली दोनों तरह से स्किन का ध्यान रखेंगे तो जो आपकी कोई मेडिसिन ऐसी नहीं है जो उतना ग्लो दे सकती है, उतना स्किन को हेल्थी कर सकती है, जितना आपकी नेचुरल जो हमारा पूरा का पूरा जो दिनचर्या है उसमें आप तब्दीली लाके जो स्किन को आप ग्लो कर सकते हैं।
जी। डॉक्टर साहब बहुत बहुत शुक्रिया हमारे स्टूडियो में आने के लिए और इतने सारे आपने टिप्स दिए हैं उसके लिए बहुत बहुत शुक्रिया।
बहुत बहुत धन्यवाद जी।
तो उम्मीद करते हैं कि हमारे दर्शकों को आज का शो ज़रूर पसंद आया होगा और अपनी लाइफ में, अपने रूटीन में इन तमाम टिप्स को वो फॉलो करेंगे और जितनी भी प्रॉब्लम हो रही है उनकी लाइफ में स्किन से रिलेटेड वो सारी समस्याएं अब दूर हो जाएंगी। साथ ही साथ अगर कुछ और भी प्रॉब्लम है स्किन या हेयर से रिलेटेड तो आप हमारे व्हाट्सएप नंबर पर अपने सवाल भेज सकते हैं। फिलहाल आज के लिए हमारे शो में इतना ही, मुझे दीजिए इजाज़त, नमस्कार।